नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे से होंगे और अपने घर पे बहुत बढ़िया से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। एक बार फिर से आप सभी का अपने इस छोटे से प्यारे से चैनल पर आप सभी का मोस्ट मोस्ट वेलकम करते हैं। आज आपके लिए एक नई इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। अभी तक आप इस हमारे चैनल पर सिर्फ फिजिक्स के वीडियो ही देख पाते थे, कक्षा बारह की फिजिक्स के वीडियो ही अभी तक हम अपलोड करते थे। आज से एक नई यात्रा शुरू कर रहे हैं, इस चैनल पर एक नया टारगेट शुरू कर रहे हैं, एक नया लक्ष्य शुरू कर रहे हैं, एक नई जर्नी शुरू कर रहे हैं बच्चों। और वो जर्नी है chemistry की दुनिया की। किसकी जर्नी है? chemistry की दुनिया की। जी हाँ बच्चों, अब से हम, आज से हम इस यूट्यूब चैनल पर क्लास ट्वेल्व की chemistry के वीडियो भी अपलोड करेंगे, chemistry के वीडियो भी अपलोड करेंगे। बेसिकली ये जो चैनल हमने बनाया है यूपी बोर्ड के बच्चों को ध्यान में रख करके बनाया है, हिंदी मीडियम के बच्चों को ध्यान में रख करके बनाया है। हमने अपने टीचिंग करियर में, अभी हमको पढ़ाते हुए लगभग बारह से तेरह साल होने वाले हैं, अभी ये थर्टीन ईयर हमको हो गया टीचिंग एक्सपीरियंस। जो हमने महसूस किया है, जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वो अपने कंसेप्ट को क्लियर नहीं कर पाते अच्छे से, उसमें तमाम प्रॉब्लम है। इस वीडियो में उन सारे प्रॉब्लम को डिस्कस करने के लिए बड़ा वक्त चाहिए, क्योंकि यहाँ ये टीचिंग वीडियो है, आपका कंटेंट मुझे पढ़ाना है। बट जो हमने अनुभव किया, जो हमने रियलाइज़ किया अपने टीचिंग कैरियर में हिंदी मीडियम वाले बच्चों को कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं जब वो जेई एडवांस का पेपर देते हैं, NEET का पेपर देते हैं या मेंस का पेपर देते हैं या किसी भी कंपटीशन का एग्ज़ाम देते हैं इंजीनियरिंग या मेडिकल से रिलेटेड, उनके अंदर जो कमियां रह जाती हैं उन कमियों को दूर कैसे किया जाए। तो जो बच्चे हमारे पास ऑफलाइन क्लास में आते हैं उनके लिए कोई दिक्कत तो है नहीं, बट जो हमने अपना अनुभव सीखा है उन बच्चों के बीच में रह करके कि उनको कैसे ट्रीट किया जाए, उन बच्चों को कैसे मोटिवेट किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो बच्चे जो है परफॉर्मेंस अच्छा कर पाएँ, तो उसके लिए हमने यूट्यूब चैनल बनाया है। और इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को हम गाइड कर सकेंगे वो हमारे लिए बच्चों सौभाग्य की बात होगी। तो आज से हम लोग क्लास ट्वेल्व की chemistry भी स्टार्ट करेंगे। जैसे कि आप सबको पता भी होगा कि chemistry की दो बुक आपके सिलेबस में है, पार्ट वन और पार्ट टू। कितने बुकें हैं बच्चों? दो बुक, पार्ट वन और पार्ट टू। तो पार्ट वन स्टार्ट करेंगे, एकदम क्रम से चलेंगे, सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेंगे, सिस्टम से चलेंगे और पूरा सिलेबस हम कवर करेंगे वन बाय वन पूरा सिलेबस। हाँ, थोड़ा लेट हुआ है, अभी बोर्ड एग्ज़ाम जो है आपके टाइम टेबल अभी अनाउंस नहीं हुआ है, बहुत सारे टाइम टेबल्स आ रहे हैं बट अभी सर्टेन नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से कौन सा टाइम टेबल कब से आपके एग्जाम हो गए, लेकिन कोशिश करेंगे कि विद इन टाइम आपकी chemistry को कंप्लीट हम कर देंगे, ठीक है। तो chemistry जो आपका है पेपर वो दो बुक में डिवाइड है, chemistry रसायन विज्ञान रसायन विज्ञान पाँच मिनट बस देख लिया जाए, कैसे हमारी स्ट्रेटजी रहेगी, कैसा हमारी यात्रा रहेगी, कैसे हमारी शुरुआत रहेगी, इसकी एक रूपरेखा बना लिया जाए बच्चों। chemistry इसमें भाग वन, पार्ट वन जिसको आप कहो, कहोगे भाग वन और भाग दो, तो ये आपका है भाग वन, पार्ट वन और पार्ट टू। इसमें आपका आता है physical chemistry. कौन chemistry आती है? physical chemistry बच्चों, physical chemistry आती है और plus inorganic chemistry, inorganic chemistry. जो ncert ने क्लास ट्वेल्व की chemistry को स्ट्रक्चर किया है, पार्ट वन में उन्होंने physical chemistry को दिया है और इनऑर्गेनिक chemistry को दिया है। तो पार्ट वन जो बुक है उसमें physical chemistry और इनऑर्गेनिक chemistry पूरी अच्छे तरीके से कवर किया गया है और जो पार्ट टू है वो पूरी तरीके से उसमें ऑर्गेनिक chemistry दिया गया है। ऑर्गेनिक chemistry क्या दिया गया बच्चों? Organic chemistry. तो हम लोग पार्ट वन स्टार्ट करेंगे। पार्ट वन में पहला चैप्टर physical chemistry का मिलेगा और पहला चैप्टर है solid state. This is the most most important chapter of chemistry, the solid state. बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मज़ा आएगा आपको ये चैप्टर पढ़ करके। हमें खुद अच्छा लगता है, हमें खुद इंजॉय करते हैं इस चैप्टर को पढ़ा करके और हमें खुद एक बहुत अच्छी वाली फीलिंग आती है चैप्टर को पढ़ा करके बेटा। और हम प्रॉमिस करते हैं आप सभी को ये चैप्टर पढ़ करके बहुत ही मज़ा आएगा। और ये चैप्टर ऐसा है, इतना ज़्यादा विजुलाइजेशन है, इतना ज़्यादा इमेजिनेशन है, आपको ये चैप्टर पढ़ करके बेटा बहुत मज़ा आएगा। ये ऐसा चैप्टर है ना, ये फिजिक्स को भी, फिजिक्स को भी कहीं ना कहीं जो है ये डिफीट कर जाता है in the case of visualisation, imagination. इतनी ज़्यादा इमेजिनेशन, इतनी ज़्यादा थ्री डी इमेजिनेशन है। इस चैप्टर को जब आप पढ़ोगे तो आप रियलाइज़ करोगे आज हमारी बातें जो मैं बोल रहा हूँ, इतनी ज़्यादा इमेजिनेशन है, इतनी ज़्यादा थ्री डी इमेजिनेशन है, आपको मज़ा आ जाएगा। अब जो बच्चा जितना ज़्यादा सोच सकता है, जितना ज़्यादा इमेजिन कर सकता है, उस बच्चे को, उस स्टूडेंट को उतना ज़्यादा ये चैप्टर इंजॉय करेगा, वो उतना ज़्यादा उसे समझ में आएगा और उतना बेहतरीन तरीके से वो इस चैप्टर को परफॉर्म करेगा, चाहे वो बोर्ड का बच्चा हो, चाहे बोर्ड में बैठेगा और चाहे वो अपने कंपटीशन में बैठेगा। तो कोई बात नहीं है, हर किसी को आएगा चैप्टर। आप पूरे वीडियो लेक्चर देखिएगा, पूरी वीडियो लेक्चर की सीरीज देखिएगा। हम आपको बच्चों पूरा ncert की लाइन टू लाइन पढ़ाएंगे। ncert की जो बुक है उससे बेहतरीन बुक कोई हो ही नहीं सकती है। ncert बुक आप ले लीजिए, ncert की लाइन टू लाइन मैं आपको पढ़ाऊंगा और उसका नोट्स हम खुद आप बनाऊंगा, हम खुद बनाएंगे उसका नोट्स। और इस वीडियो, अ, जो डिस्क्रिप्शन है, यूट्यूब वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है, उस, उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम इसको नोट्स को अपने अपलोड कर देंगे, वहाँ से आप जा कर के डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क नहीं करना है, सिर्फ आप वीडियो देखिए और हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए और ncert बुक रखे रहिए, एक बार दो बार उसको भी पढ़ लीजिएगा। बाकी बोर्ड के लिए, कंपटीशन के लिए आप हमारे नोट्स और प्लस वीडियो लेक्चर देखते रहिएगा, ये हमारी गारंटी है।
एक भी क्वेश्चन आप छोड़ेंगे नहीं, हंड्रेड परसेंट मार्क्स आपके आएंगे बोर्ड में, हंड्रेड परसेंट बच्चों, हंड्रेड परसेंट, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। ये थोड़ा chemistry के बारे में हमने चर्चा किया। क्लास ट्वेल्थ की chemistry का स्ट्रक्चर इस तरीके से, दो बुक है, part one part two. Part one में physical chemistry और इनऑर्गेनिक, हाँ इनऑर्गेनिक chemistry रखा गया, पार्ट टू में ऑर्गेनिक chemistry रखा गया, इसको बाद में कवर करेंगे। आ, सबसे पहले हमें पढ़ना है physical chemistry, और उसके बाद इनऑर्गेनिक इन, इनऑर्गेनिक और फिर देन ऑर्गेनिक chemistry. चलिए तो इसको हम मिटा दे रहे हैं बच्चों। ओके, स्टार्ट करते हैं एक नई जर्नी। आप लोगों का बच्चों स्नेह चाहिए, आप लोगों का प्यार चाहिए, आप लोगों का समर्थन चाहिए, सपोर्ट चाहिए इस छोटे से चैनल को ग्रो करने में, ग्रोथ करने में, बढ़ाने में। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को जोड़िए बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। निश्चित रूप से बेटा हम आपके लिए मेहनत करेंगे। ऐसा नहीं आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ेंगे तो आपको लाभ नहीं होगा। जितने भी यूट्यूब पे बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर, बेहतरीन टीचर अपने अपने अनुभव को लेके यहाँ शेयर करते हैं, पढ़ाते हैं, तो निश्चित रूप से बहुत सारे टीचर पढ़ा रहे हैं, हम भी अपना अनुभव शेयर कर रहे हैं। अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, कुछ ना कुछ यहाँ से ज़रूर सीख के जाएंगे, ये हमारे गारंटी है बेटा, कुछ ना कुछ ज़रूर सीख के जाएंगे। और हम तो कोशिश करेंगे कि सबसे अच्छा हम पढ़ाएं, लेकिन सबसे अच्छा तो दुनिया में कुछ होता नहीं बच्चों। हम अपना बेस्ट कर सकते हैं, बाकी किसी दूसरे से हमें मतलब नहीं है। ये डिसाइड आप करेंगे कि आपके लिए कौन सा टीचर बेस्ट है। ओके चलिए, तो जैसा कि यहाँ पे हमने पहले से ही लेसन फर्स्ट, जो चैप्टर फर्स्ट है आपका, वो है ठोस अवस्था, जिसका नाम है solid state. ठोस अवस्था या solid state. आप एक बढ़िया सा नोट्स रफ ले लीजिए और रफ पर आप लिखते जाइए, नोट्स तो हम अपलोड कर लेंगे। वैसे आप खुद से लिख लिख करके नोट्स बनाएंगे वो ज़्यादा बेटर होगा, और नोट्स हम तो आपको अपलोड करेंगे ही, वहाँ से भी आप देख लीजिएगा। और नोट्स जब भी आप बनाया करिए, कुछ हमारी बातों को नोट किया करिए, कुछ अपने मन से भी जो आपको समझ में आए, किसी बुक से पढ़ रहे हो या कहीं से भी पढ़ रहे हो, उसमें जो अच्छी बातें आपको लगे उसको भी आप इंट्रोड्यूस करा लीजिए। सिर्फ एक कॉपी आप बनाइए ताकि बार बार आपका ध्यान इधर उधर भटकना ना पड़े, नहीं तो पता लगे कोई चीज़ इधर से पढ़ना है उधर से पढ़ना है तो आपका टाइम वेस्ट होगा बच्चों। जब एग्जाम का टाइम आएगा रिवीजन करने में आपको प्रॉब्लम होगी। तो जितने भी आपके कंटेंट मैटर हैं उन सब चीज़ों को एक जगह आप कलेक्ट करके रखने का प्रयास किया करिए। ओके बेटा, चलिए ठोस अवस्था तो स्टार्ट करते हैं बेटा नई जर्नी। हमें तो बहुत अच्छी वाली फीलिंग आ रही है, आज हम बहुत खुश हैं बच्चों। इस यूट्यूब चैनल पर एक नई यात्रा शुरू किए हैं, बहुत मुझे अच्छा लग रहा है। उम्मीद कर रहे हैं कि जितने भी लोग इस वीडियो को वॉच कर रहे होंगे उन्हें भी अच्छा लग रहा होगा। और हम प्रॉमिस करते हैं कि इसको कंटिन्यू करेंगे till to end of the syllabus. जब तक हम पूरा सिलेबस नहीं ख़त्म कर लेंगे तब तक जो है इस सीरीज़ को, इस वीडियो लेक्चर की सीरीज़ को बेटा हम एंड नहीं करेंगे, पूरा का पूरा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करेंगे।
ठोस अवस्था, सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि अवस्था क्या होती है। अवस्था शब्द से आप परिचित होंगे। स्टेट, बचपन से आप लोग पढ़ रहे हो, स्टेट क्या होती है बचपन से आप पढ़ रहे हो, बचपन से पढ़ रहे हो, आज भी आप देखते हो अवस्थाएं, अवस्थाएं आप देखो मैटर, मैटर की अवस्थाएं आप देखते हो कि नेचर में मैटर हमें तीन रूपों में दिखता है। कितने स्टेट में दिखता है? तीन स्टेट में। कौन? ठोस, द्रव, गैस। वही पुराना बचपन से रटते हुए आ रहे हैं, टीचर्स मैम हमको रटा रहे हैं ठोस द्रव गैस, ठोस द्रव गैस। तो इसमें पढ़ना क्या है आपको? ठोस। तो सबसे पहले अगर हम आपसे पूछें व्हाट इज़ मैटर, एकदम जीरो लेवल से शुरू करते हो बेटा, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लंबा बनेगा, दो चार मिनट, कोई बात नहीं है, लेकिन हर बच्चे को ध्यान में रख करके वीडियो बना रहे हैं। जिन बच्चों को बेसिक चीज़ें आ रही, थोड़ा सा डबल स्पीड में देख लीजिएगा, लेकिन ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बेसिक चीज़ों पर, सीधे हम टॉपिक पर आएंगे। तो व्हाट इज़ द्रव्य, सबसे पहले बात आती है बेटा द्रव्य क्या होता है, मैटर क्या होता है। बस आप सुन लीजिए, बेसिक कंसेप्ट आपका बिल्ड हो जाएगा, फिर हम चैप्टर को कंटिन्यूसली फ्लो कर, फ्लो में चलाएंगे। द्रव्य क्या होता है, हम लोग बहुत बेसिक प्राइमरी लेवल से, जूनियर लेवल से सीख रहे हैं कि व्हाट इज़ मैटर, मैटर क्या होता है। द्रव्य वह वस्तुएं होती हैं जिनमें क्या होता है बेटा, भार होता है, जिनमें क्या होता है, भार होता है, और जो स्थान घेरती हैं, जो स्थान घेरती हैं जिसमें भार होता है उसी को तो द्रव्य कहते हैं। जैसे ये मार्कर मेरे हाथ में है, मार्कर, इससे हम लिख रहे हैं, इसमें भार भी है, ये स्थान भी घेरता है, तो क्या है, द्रव्य है। वाटर है, पानी, उसमें भार भी होता है और वो स्थान भी घेरता है, तो भी क्या है, द्रव्य है। वायु, वायु में भी क्या है, भार होता है। वायु में भार होता है कि नहीं होता है? अरे भैया बचपन में आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया है, खाली गुब्बारा को तौल लिया आपने और फिर उसमें एयर भर करके आप फिर उसको तौलते हो, तो एयर भर करके जब तौलते हैं तो वेट उसका क्या होता है, बढ़ जाता है। तो इसका मतलब वो वेट क्यों बढ़ा, उसमें एयर भरने की वजह से वेट बढ़ा ना। तो बहुत सारे बच्चे सोचते हैं सर वायु में कहाँ भार होता है, भैया होता है, ये तो बचपन में ही प्रैक्टिकल हम लोगों ने किया है, एयर में वेट होता है, तो एयर में भी बच्चों वेट होता है। क्लियर? तो ये अवस्थाएं होती है बचपन में, बहुत सारी बातें इन सब चीज़ों पर हम लोगों ने ऑलरेडी करके रखा है। ये ठोस अवस्था, तो कोई चीज़ ठोस हो जाती है, कोई चीज़ द्रव हो जाती है, कोई चीज़ गैस हो जाती है। ये तीन जो अलग-अलग हमारे पास फॉर्मेट है, यहाँ पे हम लिख करके आपको समझा रहे हैं। मैटर यानी बेटा द्रव्य, द्रव्य या पदार्थ, ये दोनों बातें एक ही होती हैं। मैटर आप कह लीजिए, सब्सटेंस कह लीजिए। तो ये नेचर में तीन रूपों में पाई जाती हैं। कितने रूपों में पाई जाती हैं बच्चों? आप, आप रिस्पांस किया करिए मेरे साथ, आप रिस्पांस किया करिए, ये नहीं कि बस चुपचाप जो है वीडियो ही देख रहे हो। अगर मैं कोई चीज़ पूछता हूँ तो आप मेरे साथ हाँ या ना बोला करिए। हम आपकी आवाज़ नहीं सुनते हैं, लेकिन फिर भी आपका माइंड मेरे, मेरे दिमाग से, मेरी बातों से कनेक्ट होना चाहिए, तभी आपको बच्चों मज़ा आएगा वीडियो देखने में। द्रव्य या पदार्थ तीन रूप में पाया जाता है। पहला क्या है? ठोस।
पहला क्या है? ठोस अवस्था, जिसको आप क्या कह लेते हैं? सॉलिड। ओके, दूसरा है बच्चों द्रव। द्रव क्या होते हैं? द्रव क्या होते हैं तो अभी हम देख लेंगे। इसको इंग्लिश में कहते क्या हैं? लिक्विड। ओके, गैस। तीसरी अवस्था क्या है? गैस की है। ओके, <clears throat> तो द्रव्य या पदार्थ क्या हो गया? सॉलिड, लिक्विड, गैस। ये तीन स्टेट इसके होते हैं, तीन अवस्थाएं होती हैं, ये तीन रूपों में पाया जाता है। मतलब तीन रूपों में हमको दिखता है, फिजिकली हम देखते हैं, या तो वो गैस होगा, या तो द्रव द्रव होगा, या तो वो बेटा सॉलिड होगा। तो ये जो पदार्थ होते हैं ये इन तीन रूपों में पाए जाते हैं। तो क्या कभी आपके दिमाग में बच्चों ये ख्याल नहीं आया कि ये तीन रूपों में जो पाए जाते हैं, ऐसा इसके पीछे का लॉजिक क्या होता है, इसके पीछे का रीज़न क्या होता है? अब आप समझिए, यहीं पे यहीं पे एक टीचर का काम शुरू होता है। अभी तक ये ठोस, द्रव, गैस, ये तो आप जानते ही होंगे कि ये ठोस, द्रव, गैस तीन अवस्थाएं होती हैं, लेकिन अब यहाँ लॉजिकली आपको सोचना, जो जहाँ पे अब मेरा काम शुरू हो रहा है, मेरा काम माने कि एज ए टीचर अगर हम आपको कुछ सिखा पाएंगे इस वीडियो lecture में, कोई नई चीज़ सिखा पाएंगे बच्चों, तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात होगी, सौभाग्य की बात होगी और आपका भी ये वीडियो देखना सार्थक होगा। कोई चीज़ बेटा नेचर में कोई ठोस हो गया, कोई द्रव हो गया, कोई गैस हो गया, तो कैसे ये अवस्थाएं अलग-अलग हो जाती हैं, ये कौन सा ऐसा फैक्टर है, कोई तो बात ऐसी होती होगी जिसके कारण ये जो मैटर्स होते हैं, जो द्रव्य होते हैं, वो कभी ठोस हो जाता है, कभी द्रव हो जाता है और कभी गैस हो जाता है। तो वो कौन सी चीज़ है जिसकी जो इसको निर्धारित करता है, जो इसको डिटरमाइन करता है कि भाई तुम ठोस हो जाओ, तुम द्रव हो जाओ और तुम गैस हो जाओ। कुछ तो कुछ कोई ना कोई फैक्टर होता होगा ना। यस बच्चों, कोई ना कोई फैक्टर है और उन्हीं दोनों फैक्टर को यहाँ पे शुरुआत में पढ़ा जाता है। ncert की जब आप बुक पढ़ोगे तो उसकी पहली दूसरी ही लाइन में ncert लिखती है कि निश्चित ताप और दाब पर, और ध्यान से सुनिए बेटा, यहाँ से स्टार्ट हो चुका है क्लास ट्वेल्व फिजिक्स का पहला चैप्टर, physical chemistry का solid state की पहला, पहले हेडिंग पहले लाइन बेटा कि एक निश्चित ताप और दाब पर। ध्यान से सुनिए, मैं line to line ncert explain कर दूंगा बेटा, नोट्स के साथ, एकदम सिस्टमेटिक तरीके से, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। निश्चित ताप और दाब पर कैसे बेटा, at constant pressure and temperature पदार्थों में दो प्रकार के बेटा फोर्स पाए जाते हैं। पदार्थों में दो प्रकार के फैक्टर पाए जाते हैं, आप ये कह लीजिए, एक फोर्स होता है और एक वो भी फोर्स ही होता है। अभी पहले हम दोनों को लिख लेते हैं सिस्टम से, उसके बाद फिर समझाने में आपको और थोड़ा सा सुविधा होगी हमें। देखिए, अगर कांस्टेंट प्रेशर और टेम्परेचर है बेटा, कांस्टेंट temperature and pressure. किसी भी निश्चित ताप और दाब पर, मतलब कोई भी ताप आप ले लीजिए अपने पसंद का, कोई भी आप अपना अपने पसंद का दाब ले लीजिए और आप कोई मैटर ले लीजिए। अब इस मैटर, कोई भी आपके पास मैटर है बेटा, कोई भी आपके पास द्रव्य है, तो इस टेम्परेचर और प्रेशर पर आप इस मैटर से जाकर के पूछो भैया तुम किस अवस्था में रहना पसंद करोगे, मतलब तुम टेम्परेचर ठोस में रहना पसंद करोगे कि गैस में रहना पसंद करोगे कि द्रव में रहना पसंद करोगे। तो इस निश्चित टेम्परेचर और प्रेशर पर ये मैटर किस अवस्था में रहना पसंद करेगा, इसको डिसाइड करने के लिए दो बातें बेटा ज़रूरी हैं। वो दोनों बातें क्या हैं? पहला, पहली बात ये है बेटा, पहली बात ये है कणों के बीच, कणों के बीच लगने वाला, कणों के बीच लगने वाला आकर्षण बल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, कणों के बीच लगने वाला आकर्षण बल, जिसको आप कहते हो अंतरा आणविक, अंतरा आणविक, अंतरा आणविक आकर्षण बल, जिसको क्या कहा जाता है बच्चों? अंतरा आणविक आकर्षण बल, intermolecular, intermolecular attraction force, attraction force. तो किसी भी टेम्परेचर और प्रेशर पर, किसी फिक्स टेम्परेचर और प्रेशर पर किसी मैटर से जब आप पूछेंगे भैया तुम बताओ किस स्टेट में रहना पसंद करोगे, तो वो दो फैक्टर पर डिपेंड करेगा कि वो किस स्टेट में रहना पसंद करेगा। पहला फैक्टर है कणों के बीच लगने वाला आकर्षण बल, और दूसरा है बेटा ऊष्मीय, ऊष्मीय वेग। क्या है बेटा? ऊष्मीय वेग, थर्मल वेलोसिटी, थर्मल वेलोसिटी। एकदम बेटा फंडामेंटल आपको पढ़ा रहे हैं, एकदम बेसिक पढ़ा रहे हैं, यहीं से स्टार्ट होती है बेटा solid state की कहानी। अगर ये आपको समझ में आया तो आगे समझने में कोई दिक्कत नहीं होती, और यहीं से आपका सिलेबस बेटा स्टार्ट हो। ये मत समझिए कि ये हम सिलेबस का आउट ऑफ सिलेबस पढ़ा रहे हैं, नहीं बच्चों, यहीं से आपका सिलेबस स्टार्ट होता है। At constant temperature and pressure कोई पदार्थ बेटा इन तीनों अवस्थाओं में किस अवस्था में रहना पसंद करेगा वो इन दोनों फैक्टर पर डिपेंड करता है कि कणों के बीच लगने वाला आकर्षण बल कैसा है और उसका ऊष्मीय वेग कैसा है। अब ये जो दोनों फैक्टर है ना, वो दोनों एक दूसरे के विरोधी होते हैं बेटा, वो दोनों एक दूसरे के विरोधी होते हैं। कैसे एक दूसरे के विरोधी होते हैं? ये जो कणों के बीच, यहाँ जो कण शब्द है, इस पूरे चैप्टर में बेटा आप पहले समझ लीजिए, ये जो कण शब्द है ना, ये पार्टिकल शब्द जब भी मैं बोलूँगा इसका मतलब आप क्या समझेंगे? इसका मतलब ये कण आपका क्या-क्या हो सकता है। इट मे बी परमाणु, परमाणु हो सकता है, या बेटा आयन हो सकता है, या क्या हो सकता है, अणु हो सकता है। इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिए। इस चैप्टर में जब भी मैं आपसे कहूँ कि ये कण जो है, मैं कण अगर बोलूँगा, पार्टिकल बोलूँगा, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल या अवयवी कण जब भी मैं बोलूँ तो आप समझना कण का मतलब क्या हुआ, परमाणु हो सकता है, आयन हो सकता है, या फिर वो अणु हो सकता है। भाई किसी पदार्थ में कोई ठोस है तो उसमें क्या क्या हो सकता है, परमाणु हो सकता है, अणु हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है बेटा, आयन हो सकता है। और उन्हीं को तीनों को कंबाइंड रूप से हम क्या बोलेंगे, कण बोलेंगे। ओके, तो किसी भी कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पर कोई मैटर इन तीनों अवस्थाओं में किस अवस्था में रहना पसंद करेगा वो इन दोनों फैक्टर पर डिपेंड करता है। तो कण का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। कण के बीच लगने वाला आकर्षण बल, जिसको इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स कहते हैं, अंतराणविक बल कहते हैं। अच्छा, अंतराणविक बल का काम क्या है बच्चों, अब आप ये समझिए। जैसे एक मॉलिक्यूल्स ये है या एक पार्टिकल ये है, दूसरा पार्टिकल ये है, ये दोनों पार्टिकल क्या करते हैं, एक दूसरे को खींचते हैं। आकर्षण बल नाम से ही क्लियर है, नाम से ही क्लियर है। क्या क्लियर है? ये अट्रैक्टिव नेचर के होते हैं बेटा, आकर्षण बल। इन पे कैसा बल लग रहा है? आकर्षण बल लग रहा है। तो जो दो कणों के बीच में आकर्षण बल लगता है वो क्या करता है, एक दूसरे को खींचने का काम करता है, उनको पास लाने का काम करता है। दो परमाणुओं को, दो अणुओं को या दो आयनों को पास लाने का काम करता है। तो जो पास लाने का काम करता है बेटा, उसे हम क्या कहते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स। अच्छा, इनका काम क्या है भैया? उष्मी, उष्मा माने क्या होता है आप समझ रहे हो? उष्मा माने क्या होता है? एनर्जी बेटा। उष्मा माने थर्म, उष्मा माने गर्मी होता है, टेम्परेचर होता है। आप ये समझ लीजिए कि प्रत्येक पदार्थ में क्या होता है, उष्मीय वेग होता है। उसके जो पार्टिकल होते हैं वो हमेशा गति करते रहते हैं, और वो जो वेलोसिटी होती है, गति की वेलोसिटी होती है, उसको बेटा गति का वेग जो होता है उसे ऊष्मीय वेग के नाम से जानते हैं। अब ये ऊष्मीय वेग क्या करेगा, एक पार्टिकल यहाँ है, दूसरा पार्टिकल, इसके पास वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी है क्या, इसको ये, ये एक दूसरे से दूर भागना चाहेंगे। अगर ये वेलोसिटी है तो क्या करेंगे, दूसरे से दूर भागना चाहेंगे। तो दो फैक्टर हो गए, आकर्षण बल इनको पास लाना चाहता है, ध्यान से समझिए बेटा, आकर्षण बल इनको पास लाना चाहता है, जबकि ऊष्मीय वेग इनको दूर ले, दूर लेके जाना चाहता है। और ये दोनों परस्पर विरोधी फोर्स होते हैं, परस्पर विरोधी गुण होते हैं बेटा किसी भी मैटर के अंदर। अब इन दोनों विरोधी गुणों में से जो गुण ज़्यादा डोमिनेट करेगा, जो ज़्यादा इफेक्टिव होगा, जो ज़्यादा प्रभावी होगा, वही डिसाइड करेगा कि इस टेम्परेचर और प्रेशर पर वो ठोस होगा कि गैस होगा कि जो है वो द्रव होगा।
समझ में आ रही बात है बेटा? मैं अपना बेस्ट कर रहा हूँ, आप इत्मीनान से अगर बेटा कंसंट्रेट हो करके आप इस टॉपिक का एंजॉय करेंगे पूरे ध्यान से, पूरे मन से, तो वाकई में बेटा आपको मज़ा आएगा। तब आपको फील आएगा कि हाँ हमने इस टॉपिक पर मेहनत किया है आपको सिखाने के लिए, तब हमारी मेहनत की वैल्यू भी आपको बेटा समझ में आएगी। अगर आप वीडियो को ऐसे ही देख रहे हो, बिना मन के देख रहे हो, तब तो ना आपको हमारी मेहनत समझ में आएगी, ना आपको अपनी मेहनत समझ में आएगी। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है बेटा, इस पूरे वीडियो लेक्चर को बहुत ध्यान से आप समझेंगे, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो किसी भी गिवन टेम्परेचर और प्रेशर पर कोई भी पदार्थ इन तीनों अवस्थाओं में किस अवस्था में एग्जिट करेगा, किस अवस्था में हमें नेचुरली मिलेगा, वो इन परस्पर दो विरोधी गुणों पर डिपेंड करता है, जिसमें पहला अट्रैक्शन फोर्स जो पास लाने का काम करता है और उसमें वेग जो उनको दूर ले जाने का काम करता है। अब इतना तो सबको पता होगा बेटा कि ठोसों में जो सॉलिड होते हैं, सॉलिड सॉलिड जो होते हैं उसमें क्या होता है, सॉलिड में जो कण होते हैं वो पास पास होते हैं, द्रव में थोड़ा उससे ज़्यादा दूर होते हैं और गैसों में सबसे ज़्यादा दूर होते हैं। अगर उसमें वेग ज़्यादा है तो वो कणों को दूर दूर कर देगा और वो गैसीय अवस्था में पहुंच जाएंगे। बोलो सही है? अरे भाई अगर उसमें वेग बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो उसमें वेग ज़्यादा बढ़ने से क्या होगा, उसमें वेग ज़्यादा बढ़ने से होगा उनकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, वो दूर दूर भागेंगे। अब दूर दूर अगर कोई फैला हुआ है तो बताओ इन तीनों अवस्थाओं में से कौन सी अवस्था में रहेगा? गैसीय अवस्था में। क्लियर बच्चों? ओके। अगर हम बात करें ये द्रव अवस्था, द्रव अवस्था में क्या होता है, अणुओं के बीच की दूरी जो होती है वो मॉडरेट होती है, गैसों से कम होती है और ठोसों से ज़्यादा होती है। तो यहाँ उसमें वेग क्या होता है, गैसों से कम होता है, ठोसों से ज़्यादा होता है, तो द्रव अवस्था में होता है। अब अगर कणों के बीच लगने वाला आकर्षण बल सबसे ज़्यादा हो जाए, सबसे ज़्यादा हो जाए, इन तीनों अवस्थाओं में सबसे ज़्यादा और उसमें वेग सबसे कम हो जाए, तो बताओ किस अवस्था में रहना पसंद करेगा? ठोस अवस्था में। तो ठोस अवस्था में रहने के लिए क्या ज़रूरी है? ठोस अवस्था में रहने के लिए अणुओं के बीच, आयनों के बीच, परमाणुओं के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या बच्चों इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स का बहुत अधिक होना बहुत ज़रूरी है, बहुत अधिक होना बहुत ज़रूरी है। जितना ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा उतना पास पास मॉलिक्यूल्स होंगे और उतना बढ़िया वो सॉलिड होगा, उतना अच्छा वो सॉलिड होगा। क्लियर हो यहाँ तक बात? अच्छा, अब एक बात आपके दिमाग में फिर से कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया होगा यदि आप गहराई से सोच रहे होंगे तो। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे क्या सर सॉलिड में जो कण होते हैं वो फिक्स हो जाते हैं, एक जगह आके रुक जाते हैं, वो मोशन नहीं करते हैं? तो नहीं बच्चों, ये बहुत क्लियर आप सुन लीजिए, अवस्था कोई भी हो, पार्टिकल कभी रुकते नहीं है बेटा, वो हमेशा मोशन करते हैं। वो हमेशा क्या करते हैं? मोशन। उनको जितनी भी जगह मिलती है उतनी ही जगह में वो गति करते रहते हैं। अभी ये गतियाँ कई प्रकार की करते हैं मॉलिक्यूल्स बेटा, तो गतियाँ मॉलिक्यूल्स कई प्रकार के करते हैं, ये फिजिक्स का टॉपिक है। तो यहाँ आप सिर्फ इतना जान लीजिए कि ये गति जो होती है, ऊष्मीय वेग जो होता है, गैसों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, द्रवों में उससे कम और ठोसों में सबसे कम, लेकिन पाया ज़रूर जाता है। ठोस चाहे कितना भी हार्ड मटेरियल क्यों ना हो, उसके भी पार्टिकल जितना भी उनको स्थान मिल रहा है अपने स्थान पे कंपन वो करते रहते हैं। समझ में आई बात? यहाँ तक किसी कोई दिक्कत? तो ये दो परस्पर दो विरोधी गुण बेटा हर पदार्थ में पाए जाते हैं। फिक्स टेम्परेचर पर कोई पदार्थ किस अवस्था में ज़्यादा स्टेबल होगा वो इन दोनों गुणों के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर हो गई बातें? इसको आप नोट कर लीजिए वीडियो पास करके। इसको अब हम मिटा दे रहे हैं, वीडियो पास कर लीजिए बेटा, जल्दी करिए। हो गया सबका? ओके। अब आप हेडिंग लिखिए। हाँ, एक चीज़ ये देखना है, ये द्रव अवस्था, गैस अवस्था यहाँ पढ़ना नहीं है हमें, हमें पढ़ना क्या है? ठोस अवस्था। चैप्टर का नाम ही भैया ठोस अवस्था है, तो ठोस अवस्था ही पढ़ना है। ओके बच्चों, चलिए ठोस अवस्था पढ़ते हैं। तो हेडिंग डाल लीजिए ठोस। अब ठोस क्या होते हैं इसकी परिभाषा हम फटाफट लिख दे रहे हैं, आप लिख लीजिएगा। ठोस पदार्थ, ठोस पदार्थ जिनको आप सॉलिड कहते हो, क्या होता है इनका बेटा क्या क्या निश्चित होता है? द्रव्यमान, क्या क्या निश्चित होता है? द्रव्यमान, आयतन, आकार निश्चित होते हैं। क्या होते हैं बेटा? निश्चित होते हैं। तो ऐसे पदार्थ जिनके द्रव्यमान, आयतन, आकार ये सब क्या होते हैं बच्चों? निश्चित होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? ठोस पदार्थ कहते हैं। यहाँ तक क्लियर हुआ? ऐसे पदार्थ जिनके द्रव्यमान, आयतन, आकार ये सब निश्चित होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? ठोस पदार्थ कहा जाता है। पहली बात। दूसरी इंफॉर्मेशन, ठोसों के बीच, ठोसों के कणों के बीच, कण का मतलब क्या बच्चों? वही परमाणु, अणु या फिर क्या बेटा आयन। आप बहुत ध्यान से लिखते जाइए। ठोसों के कणों, परमाणु, अणु या आयनों के बीच, के बीच क्या काम करता है? अंतरा आणविक, अंतरा आणविक आकर्षण बल, आकर्षण बल सबसे अधिक पाया जाता है। क्या होता है बेटा? सबसे अधिक पाया जाता है। सबसे अधिक आकर्षण बल किसके अंदर पाया जाता है? ये ठोसों के अंदर बेटा सबसे ज़्यादा अंतराणविक आकर्षण बल पाया जाता है। यहाँ तक सबको समझ में आया? बोलिए कोई दिक्कत? और क्या आप जान सकते हो ठोसों के बारे में? और भी कुछ इन्फॉर्मेशन जो इम्पोर्टेंट बात बेटा है, ये जो ठोस होते हैं, ठोसों, ठोसों के कण, ठोसों के कण बेटा कौन सी गति करते हैं? दोलन, दोलन गति करते हैं। इनको जो भी स्पेस मिलेगा उसमें दोलनिक गति, कंपनी गति ये करते रहते हैं। ठोसों के कण दोलन गति करते रहते हैं, दोलन गति करते रहते हैं। समझ में आया सबको? और क्या लिख सकते हैं बेटा? जो ठोस होते हैं वो असंपीड्य होते हैं। ठोस क्या होते हैं? असंपीड्य। क्या होते हैं बेटा? असंपीड्य होते हैं। असंपीड्य होने का क्या मतलब होता है बेटा? आप उनको जब दबाएंगे, दबा करके उनका आयतन आप कम नहीं कर सकते हो। वैसे ठोसों के बहुत सारे प्रॉपर्टीज होते हैं बेटा, ये फिजिक्स का टॉपिक है तो यहाँ जो भौतिक गुण होते हैं ठोसों के उतना डिटेल से नहीं करना है। ये chemistry का पोर्शन है, chemistry में एक दूसरे एंगल से बेटा इसकी स्टडी करना है। समझ में आ रही बातें? ये ठोसों के बारे में ये बेसिक जानकारी यहाँ पर आपको इतनी रखनी है। द्रव्यमान, आयतन, आकार निश्चित होता है। ठोसों के कणों के बीच में अंतराणविक आकर्षण सबसे ज़्यादा होता है। ठोसों के कण दोलन गति करते हैं। ठोस क्या होते हैं बेटा? असंपीड्य होते हैं। इतना समझ में आया सबको? ओके बेटा, इसको आप पास करके नोट कर लीजिए, इसको हम मिटा दे रहे हैं। अब देखिए ये जो ठोस के कण होते हैं ना बेटा, ठोस के कण ये ठोसों में किस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं, उसकी व्यवस्था के आधार पर ठोसों को दो भागों में बांट दिया गया है। ठोसों को कितने भागों में बांटा गया है इसको अभी हटा दे रहे हैं, चैप्टर का नाम इससे क्या मतलब है। तो आप हेडिंग क्या लिखेंगे? कणों की व्यवस्था के आधार पर ठोस का वर्गीकरण। देखो ठोसों का बेटा वर्गीकरण आपको पढ़ना है, this is very very important. और यहाँ से पेपर में चीज़ें पूछी जाने वाली आ गई हैं। अब ऐसी चीज़ें आप पढ़ना शुरू कर दिए हो जहाँ से डायरेक्ट पेपर में वन नंबर में, वन मार्क में या टू मार्क में डायरेक्ट क्वेश्चन बेटा पूछा जाएगा। तो आपको हेडिंग लिखना है कणों की व्यवस्था के आधार पर ठोसों का वर्गीकरण। तो आप लिख लीजिए बेटा, कणों की व्यवस्था के आधार पर ठोस का वर्गीकरण। देखिए, इस आधार पर बेटा ठोसों को दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। बहुत अच्छे से बेटा ये टॉपिक आपको सिखाएंगे, इत्मीनान से आप बस देखते जाइए। दो भागों में। पहला क्या है बेटा? पहला है क्रिस्टलीय। This is very very important. क्रिस्टलीय क्या है बच्चों? क्रिस्टलीय। आप दो तीन बार बोलिए मेरे साथ, याद हो जाएगा। क्रिस्टलीय पदार्थ या क्रिस्टलीय ठोस आप लिख सकते हो बेटा। क्या लिख सकते हो? क्रिस्टलीय ठोस। इसको इंग्लिश में भी यही कहा जाता है, क्रिस्टलीय, क्रिस्टलाइन। ठीक है, क्या कहा जाता है बेटा? CRYSTALLINE SOLID. समझ में आ रहा सबको? CRYSTALLINE SOLID. दूसरा है अक्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय। पहला हो गया क्रिस्टलीय, दूसरा हो गया अक्रिस्टलीय ठोस। इसको एमॉर्फस कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? AMORPHOUS, AMORPHOUS, AMORPHOUS. दो तीन बार बोलेंगे आपको याद हो गया। CRYSTALLINE SOLID एंड AMORPHOUS बेटा। तो on the basis of arrangement of constituent particle of solid, ठोसों के कणों की व्यवस्था के आधार पर, ठोसों के कणों की व्यवस्था के आधार पर ठोसों को बच्चों दो कैटेगरी में बांट दिया गया। पहला क्या है? क्रिस्टली, और दूसरा क्या है बेटा? अक्रिस्टली। क्रिस्टली और अक्रिस्टली, ये दो भागों में बांट दिया गया। अब सवाल ये है कि क्रिस्टली क्या होते हैं और अक्रिस्टली क्या होते हैं। पहले आप ध्यान से सुन लीजिए, फिर सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे बेटा, बोर्ड पे लिख देंगे वन बाय वन, और आप नोट्स अच्छे से बना लीजिएगा। देखिए, जब डा स्टडी किया गया, बहुत सारे पदार्थों को लेकर के उसके अंदर के भागों की स्टडी किया गया, उसकी संरचना की स्टडी किया गया, तो ये पाया गया कुछ पदार्थ तो ऐसे थे जिसमें जो कण होते ना, कण का मतलब क्या अभी मैंने बताया, कण का क्या मतलब बताया गया? कण का मतलब उसके आयंस, उसके परमाणु, उसके अणु, उसके अंदर के जो पार्टिकल्स हैं जिससे वो मिल करके पूरा सॉलिड बना हुआ है बेटा, उसी को हम कह रहे हैं कण। तो जब पदार्थों को काट करके, पदार्थों को तोड़ करके उसके अंदर के संरचना का स्टडी किया गया तो हमको दो प्रकार की अरेंजमेंट दिखे, उन कणों की दो प्रकार की व्यवस्थाएं दिखें। अब दो प्रकार की व्यवस्था क्या-क्या हो सकती है आप बताओ। एक व्यवस्था तो हो सकती है बेटा रैंडम। रैंडम माने कोई कहीं भी ऐसे इधर उधर पड़ा हुआ हो। और दूसरी व्यवस्था क्या हो सकती है बेटा? रेगुलर व्यवस्था। दूसरी क्या हो सकती है? रेगुलर माने हर एक चीज़ जो है एक निश्चित क्रम में हो, एक निश्चित व्यवस्था में हो। जैसे जब आप प्रेयर स्थल पे खड़ा होते हो, जब आप प्रेयर स्थल पे जाते हैं प्रार्थना करने के लिए, तो आप दो तरीके से खड़े हो सकते हो बेटा। या तो आप ऐसे रैंडम, कोई किसी का मुंह इधर है, किसी का मुंह उधर है, कोई ऊपर देख रहा है, कोई लेफ्ट देख रहा है, कोई राइट देख रहा है, मतलब कोई व्यवस्था ना हो, अव्यवस्थित तरीके से कोई कहीं भी खड़ा हो जाए, तो ये, ये एक प्रकार की ये व्यवस्था है।
और दूसरा क्या है, एकदम लाइन टू लाइन उठा, रो और कॉलम में इस तरीके से सारे बच्चे खड़े हों, सबका सिर एक तरफ हो ना, सब एकदम पैरेलली एक, एक समान अवस्था में हो, तो उसे क्या कहेंगे, एक निश्चित आर्डर में, एक फिक्स आर्डर में वो खड़े हैं, एक निश्चित व्यवस्था में खड़े हैं। इसी तरीके से एकदम लाइक जस्ट, जस्ट लाइक जब पदार्थों के आंतरिक भागों को बेटा स्टडी किया गया तो वहाँ यही देखा गया उसके जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल थे, जो अवयवी कण थे, वो भी कुछ इसी तरीके से मिले। कुछ पदार्थ ऐसे थे जिसमें रैंडम मिले, कोई इधर मिला, कोई उधर मिला, कोई बिखरा हुआ, मतलब कोई निश्चित पैटर्न ही नहीं था। और कुछ तो ऐसे मिले जिसमें एक निश्चित पैटर्न पर बार बार बेटा पुनरावृत्त हो रही थी। अगर कोई एटम यहाँ मिला तो उसके बाद ये, फिर उसके बाद ये, फिर उसके बाद ये, मतलब एक निश्चित सीक्वेंस से सारी चीज़ें मिल रही थी। तो एक ऐसे पदार्थ जिसमें पदार्थ के कण एक निश्चित व्यवस्था में सेट हुए थे और एक ऐसे पदार्थ जिसमें निश्चित व्यवस्था में नहीं बल्कि रैंडमली ऐसे यादृच्छिक रूप से इधर उधर पड़े हुए थे, ये दो प्रकार के पदार्थ हुए। तो किसको क्रिस्टलीय बोला गया और किसको अक्रिस्टलीय बोला गया बच्चों? तो निश्चित रूप से बच्चों जिसमें एक निश्चित आर्डर पाया गया, जिनके कणों में एक निश्चित व्यवस्था पाई गई, निश्चित ज्यामिति पाई गई, रेगुलरिटी पाई गई, नियमितता पाई गई, एक निश्चित अरेंजमेंट पाया गया, उससे दुनिया बोलती है क्रिस्टलीय। उसे दुनिया क्या बोलती है बच्चों? क्रिस्टलीय सॉलिड बोलती है। और जिन पदार्थों में नियमितता नहीं पाई जाती, जिनके कण इधर उधर रैंडमली ऐसे घूमते, कहीं भी कोई भी पड़ा हुआ है मस्त अपना, उसको क्या कहा गया? अक्रिस्टलीय सॉलिड कहा गया। क्लियर हो गई बातें? इतनी सरल, इतनी सिंपल डेफिनेशन आपको आपकी ही भाषा में हमने समझाया। अगर इसके बाद भी आप भूलते हो बच्चों तो ये थोड़ा सा आपकी भी लापरवाही मानी जाएगी। अगर आप भूलते हो तो वीडियो को पॉज करके या रिपीट करके आप दोबारा देख लीजिएगा, यूट्यूब पे तो अपलोड ही रहेगा, आप देखते रहिएगा, जितनी मर्जी उतनी बार देखिएगा। चलिए इस बात को अब लिख दिया जाए। अब इसको अगर चीज़ें बेटा प्रैक्टिकली आपको समझ में आ जाए तो फिर ये लिखना पढ़ना तो ये एक अलग काम है ना, तो रटने रटने वाली बात हो जाए, चलो किताब की डेफिनेशन रख लिए, नहीं आपको समझना है बेटा। मैंने क्या बताया, क्रिस्टली का मतलब क्या हो गया, जिसमें चीज़ें क्या हो एकदम सिस्टम से हो, एकदम सिस्टम से हर हर चीज़ जो है व्यवस्थित हो उसे क्रिस्टली कहेंगे। और जिसमें कोई भी व्यवस्था ना हो, कोई कहीं भी खड़ा हो जाए, कोई कहीं भी भाग मिल जाए हमको, तो क्या हो गया, अक्रिस्टली हो गया। अब ठोस है तो, तो ठोस में क्या होते हैं, वही कण होते हैं। कण का मतलब परमाणु होगा, आयन होगा, या क्या हो गया आपके अणु होंगे। तो अगर पदार्थों के अंदर कण एक निश्चित व्यवस्था में है, एक निश्चित ज्यामिति में सेट है, तो उसे क्रिस्टली कहेंगे। अगर अनियमित व्यवस्था में है तो उसे क्या कहेंगे, अक्रिस्टली कहेंगे। बस सो सिंपल। तो चलिए लिख लिया जाए इसकी परिभाषा। तो परिभाषा कैसे लिखेंगे, ऐसे ठोस जिनमें, ऐसे ठोस जिनमें अवयवी, ऐसे ठोस जिनमें अवयवी कण एक निश्चित, क्या बच्चों, एक निश्चित, ऐसे ठोस जिनमें अवयवी कण एक निश्चित व्यवस्था, एक निश्चित व्यवस्था में, एक निश्चित व्यवस्था में क्या होते हैं, एक निश्चित व्यवस्था में व्यवस्थित होते हैं। ऐसी डेफिनेशन लिख दिए हैं कि इसको थोड़ा सा समझना भी। ऐसे ठोस जिनमें अवयवी कण एक निश्चित व्यवस्था के रूप में, ऐसे लिख दे रहे हैं, एक निश्चित व्यवस्था के रूप में पाए जाते हैं, निश्चित व्यवस्था के रूप में पाए जाते हैं। क्या कहलाते हैं बेटा? क्रिस्टलीय कहलाते हैं, क्रिस्टलीय पदार्थ कहलाते हैं। अपने मन से भी डेफिनेशन बना सकते हो बेटा, अगर आप समझ गए तो, रटने की ज़रूरत नहीं है। क्रिस्टलीय पदार्थ कहलाते हैं। तो ऐसे ठोस जिनमें अवयवी कण एक निश्चित व्यवस्था के रूप में पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों? क्रिस्टलीय ठोस कहलाते हैं। इनमें, इनमें क्या होते हैं बेटा? इनमें एक निश्चित, एक निश्चित क्या होती है? ज्यामिति। इनमें एक नियमित निश्चित ज्यामिति पाई जाती है। क्या पाई जाती है बेटा? एक निश्चित ज्यामिति, माने एक निश्चित आकार इनका होगा, ऐसे नहीं कि किसी भी शेप के हो जाएंगे। इनमें एक निश्चित ज्यामिति पाई जाती है। ठीक है, ये पहली बात बेटा याद रखिएगा, ये तो पहली बात, ये दूसरी बात, तीसरा स्टार इसके बारे में क्या, ये लंबी या ऐसे लिख सकते हैं दीर्घ परास, क्या होते हैं बेटा? दीर्घ परास वाले ठोस होते हैं, दीर्घ परास वाले ठोस होते हैं। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये दीर्घ परास वाले ठोस होने का मतलब ये हो गया कि जैसे अगर आपने थोड़ी दूर देख लिया कि किस क्रम में ये व्यवस्थित है, उसके बाद चाहे जितना दूर आप चले जाएंगे वहाँ भी निश्चित रूप से आपको वही क्रम मिलेगा। आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएंगे कि इसके बाद यही मिलेगा। आप थोड़ी सी डिस्टेंस में आप देख लीजिए कि किस क्रम में वो व्यवस्थित हैं, आप चाहे जितना दूर चले जाएंगे सॉलिड में, आपको वहाँ अगले नेक्स्ट स्टेप में आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे अगला कौन मिलने वाला है, कौन सा पार्टिकल वहाँ पे होगा। इसी को कहा जाता है ये दीर्घ परास ही होते हैं। यहाँ पे जो व्यवस्था होती है बेटा एकदम फिक्स होती है, उसमें कहीं पे कोई गड़बड़ी नहीं होती, इस तरीके से ये होते हैं। और दूसरी डेफिनेशन आपको क्या लिखना है अक्रिस्टलीय सॉलिड में, तो पहली बात ये हो गई ऐसे ठोस, ऐसे ठोस जिनमें जिनमें अवयवी, यहाँ दिख रहा है, हाँ ठीक है बेटा, ऐसे ठोस जिनमें अवयवी कणों, जिनमें अवयवी कणों की कोई, अवयवी कणों की कोई निश्चित व्यवस्था, कोई निश्चित, कोई निश्चित व्यवस्था, कोई निश्चित व्यवस्था नहीं पाई जाती, कोई निश्चित व्यवस्था नहीं पाई जाती, कोई निश्चित व्यवस्था नहीं पाई जाती है, उसे क्या कहेंगे भैया? अक्रिस्टलीय कहेंगे। समझ में आया? और इनमें एक निश्चित ज्यामिति होती है, इनकी कोई निश्चित ज्यामिति नहीं होती है, इनकी कोई निश्चित ज्यामिति नहीं होती, इनकी कोई निश्चित ज्यामिति भी नहीं होती है बेटा। और क्या बात है, ये लघु परासी होते हैं, ये लघु परासी होते हैं। मतलब क्या, लघु परासी का मतलब ये हो गया कि जो अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं इनमें आप सर्टेन नहीं हो कि अभी जैसे एक एटम यहाँ है तो दूसरा यहाँ है, तीसरा चौथा, इसके बारे में आप कुछ नहीं बता सकते हो कि आगे कौन मिलने वाला है। समझ में आ रहा है? जैसे क्रिस्टली में एकदम सर्टेन है, पहले के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा कौन होगा ये आप बता सकते हो। लेकिन अक्रिस्टली में ऐसा कुछ नहीं है, पहला दूसरा तीसरा चौथा कौन आएगा, किस टाइप का एटम आएगा, ये कोई नहीं बता सकता भैया। ऐसे लोग जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, अक्रिस्टली ठोस कहलाते हैं। ठीक है बेटा, तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा। ये यात्रा हम लोगों ने शुरू किया है तो इसको मिल करके बेटा सफल बनाएंगे हम। बस हमारी कोशिश ये है कि आप लोगों के अंदर जो भी कमियां हैं बेटा, जिस टाइप की भी कमियां हैं, हम अपनी मेहनत से उसको दूर कर सकें, यही बस हमारा उद्देश्य है। और थोड़ा हम आपसे ये अपेक्षा करेंगे इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर सको आप शेयर कर दीजिए, ताकि ये जो छोटा सा चैनल है ये धीरे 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 थोड़ा अपना विस्तार करता रहे, थोड़ा और भी बड़ा हो जाए। तो वीडियो को आप लोग पॉज करके सारी चीज़ों को नोट कर लीजिए और कंटिन्यू वीडियो अपलोड करेंगे। अगर कोई गड़बड़ी नहीं हुई बच्चों, अगर हमारा स्वास्थ्य कंटिन्यू अच्छा बना रहेगा तो डेली हम आपके लिए एक कोई ना कोई वीडियो लेके आएंगे। और जो फिजिक्स का वीडियो अपलोड कर रहे हैं मैग्नेटिज्म का, वो भी कंटिन्यू पैरेलल चलता रहेगा। ऐसा नहीं कि हम chemistry का शुरू कर दिए हैं तो फिजिक्स का रोक देंगे, नहीं, फिजिक्स मैग्नेटिज्म वाली यूनिट जो चल रही है बेटा वो चलती रहेगी और chemistry की क्लासें भी ऐसे चलती रहेंगी फिजिक्स की। चलिए अब हम आपसे बेटा विदा लेंगे। Okay, best of luck, thank you बेटा।